Adityanath इस वक्त Maharajganj में मौजूद है और कुछ कह रहे हैं, सुनते हैं जरा।
फ्री में वैक्सीन, फ्री में उपचार, फ्री में टेस्ट, यह भी प्रदेश के अंदर आपने देखा होगा। भाइयों बहनों, मैं आज पूछना चाहता हूं, सरकार तो वही है, चेहरे बदले। 2017 के पहले प्रदेश के अंदर क्यों नहीं होता था? कारण साफ था, गरीब का पैसा कहां जाता था? उस समय की सरकार में जो लोग बैठे हुए थे, गरीब का पैसा हड़प जाते थे, और आज वही गरीब का पैसा दीवालों से निकलते हुए आपने पिछले चार दिनों के अंदर देखा होगा। जेसीबी लगा करके पैसा निकाला जा रहा है, क्योंकि इन लोगों ने गरीब का पैसा लूट करके घरों में रख दिया था। ये गरीब को न मकान देते थे, न शौचालय की सुविधा देते थे, न स्वास्थ्य की पांच लाख रुपए की आयुष्मान भारत की सुविधा का सुविधा उपलब्ध कराते थे, न उपचार की व्यवस्था करते थे और न ही किसी भी प्रकार की अन्य सुविधा, न फ्री में राशन, न फ्री में वैक्सीन। इंसेफ्लाइटिस जैसी बीमारी से हजारों मौतें होती थी, लेकिन कोई पुरसा हाल नहीं था। भाइयों बहनों, आज तो इन सभी प्रकार की सुविधा का लाभ जनता जनार्दन को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और आज मैं इसीलिए आपसे कहने के लिए आया हूं कि भाइयों बहनों, भारतीय जनता पार्टी ने जो कहा सो करके दिखाया है, जो कहा सो करके दिखाया है। चाहे वह गरीब कल्याणकारी योजनाओं का हो, हाईवे का हो, या फिर स्वास्थ्य की सुविधाओं का हो, या फिर गरीब को मिलने वाली अन्य योजना का लाभ का, भारतीय जनता पार्टी ने जो कहा, गरीब कल्याणकारी योजनाओं का हो या विकास की योजनाओं का, उनको पहुंचाने का कार्य तो किया ही किया, लेकिन साथ-साथ भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर जो कहा था कि कश्मीर से धारा 370 हटाएंगे, कश्मीर से धारा 370 हटा करके भारत के प्रत्येक नागरिक को कश्मीर में जाकर के अगर आप चाहेंगे तो वहां पर मकान खरीद सकते हैं।
लेकिन भाइयों बहनों, अगर प्रेम सागर पटेल चाहते कि कश्मीर और श्रीनगर में मकान लेना है, नहीं खरीद सकते थे, लेकिन अब उनको स्वतंत्रता हो गई है, वे कश्मीर में मकान भी खरीद सकते हैं और चुनाव भी लड़ सकते हैं। भाइयों बहनों, देश के नागरिकों को यह सम्मान दिया किसने? भारतीय जनता पार्टी उन्नीस सौ बावन से कहती थी कि कश्मीर में धारा 370 आतंकवाद की जड़ है। ये धारा 370 आतंकवाद की जड़ है और भारतीय जनता पार्टी इसके खिलाफ, भारतीय जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी इसके खिलाफ लड़ती रही। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने नारा दिया था, एक देश में दो विधान, दो प्रधान और दो निशान नहीं रहेंगे, नहीं रहेंगे। कांग्रेस आतंकवाद की जड़ इस धारा 370 को पल्वित पोषित करती रही। लेकिन जैसे ही मोदी जी को अवसर मिला, मोदी जी ने कश्मीर से धारा 370 को सदैव के लिए समाप्त कर दिया। भाइयों बहनों, इससे पहले के चुनाव जब आते थे, इससे पहले के चुनाव जब आते थे, उन चुनाव में एक नारा गूंजता था, एक ही नारा गूंजता था कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। लेकिन मीडिया के लोग हम लोगों के चिढ़ाते थे, कहते थे कि आप ये तो बोलते हैं लेकिन तिथि नहीं बताएंगे। लेकिन भाइयों बहनों, हमने तिथि बताई नहीं। प्रधानमंत्री मोदी जी ने अयोध्या में भगवान राम के भव्य मंदिर निर्माण का शिलान्यास करके कार्य भी प्रारंभ कर दिया है। अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण होने से कितने लोग खुश हैं? कितने लोगों में खुशी है जो भगवान राम के भव्य मंदिर निर्माण से खुश हैं? आप लोग मानते हैं ये कार्य अच्छा हुआ है? आप लोग मानते हैं? दोनों हाथ ला करके बोलेंगे जय श्री राम, जय श्री राम। क्या ये काम कांग्रेस करती? क्या ये काम samajwadi party करती? क्या ये काम बहन जी करती? भाइयों बहनों, जो राम भक्तों पर गोली चलाते थे, क्या वे राम मंदिर का निर्माण करते? तो क्या आप उनसे कोई उम्मीद करते हैं क्या? गरीबों की जमीनों पर कब्जा करने वाले, व्यापारियों का अपहरण करने वाले, दंगाइयों को गला लगाने वाले, विकास की योजनाओं का बंदरबांट करने वाले, युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने वाले, क्या आपके हितैषी हो सकते हैं क्या? प्रदेश के हितैषी हो सकते हैं क्या? samajwadi party या उससे पहले बहुजन समाज पार्टी या उससे पहले कांग्रेस, इनकी तो यही परिपाटी रही है। इन्होंने विकास के लिए नहीं, इन्होंने अराजकता पैदा करने के लिए प्रदेश को गिरवी रखने का कार्य किया था। आज तो प्रदेश में कोई दंगा नहीं कर सकता, आज तो कोई प्रदेश में अराजकता नहीं पैदा कर सकता। आज सभी दंगाइयों को मालूम है, अगर दंगा करेंगे तो सात पीढ़ियां भरपाई करते करते थक जाएंगी, नहीं फिर, और इसलिए दंगा नहीं होता है। पिछली सरकारों ने आस्था के साथ कितना खिलवाड़ किया था, पर्व और त्योहार आते थे, दंगा शुरू हो जाता था कि प्रदेश की शांति और सौहार्द को बिगाड़ोगे, प्रदेश के गरीबों को, प्रदेश के व्यापारियों को लूटोगे तो तय कर लेना फिर तुम्हारे लिए कहां जगह होगी। और भाइयों बहनों, आज आप देखते होंगे अवैध कमाई से जिन्होंने संपत्ति अर्जित की है, या तो वो संपत्ति सरकार जब्त कर रही है या उस पर सरकार का बुलडोजर चल रहा है। प्रदेश सरकार के बुलडोजर को देखा है ना? और प्रदेश सरकार को बुलडोजर चलने से पीड़ा किसको होती है? samajwadi party को, कांग्रेस को, बहुजन samajwadi party को, क्योंकि यही तो इन माफिया और अपराधियों के सबसे बड़े सरपरस्त थे। चुनाव आ रहे हैं, सभी माफिया एक बार अपना ठोर ठिकाना इन पार्टियों में ढूंढते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको तय करना है, इन माफियाओं को भारतीय जनता पार्टी ही सही ढंग का रास्ता दिखा सकती है। और इसलिए भाइयों बहनों, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में राष्ट्रवाद, सुशासन और विकास के मुद्दे पर कार्य करने वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार, जिन्होंने समाज के प्रत्येक तबके को इस व्यवस्था के साथ जोड़ा। डबल इंजन की सरकार है तो राशन का डबल डोज भी मिल रहा होगा। राशन मिल रहा है, राशन की सुविधा, अरे कोई वापस थोड़े लेने वाला है, जब मिल रहा है तो मिलता ही रहेगा। राशन सभी को मिल रहा है ना, राशन की सुविधा, और राशन के साथ तो ये भी व्यवस्था कर दी गई। नया वेरिएंट जब कोरोना का आया है तो तय कर दिया गया कि हर महीने एक बार एक किलो दाल और एक किलो खाद्य तेल भी हम उपलब्ध करवाएंगे हर गरीब को।
अंत्योदय कार्ड धारक को एक किलो चीनी भी देंगे, एक किलो नमक भी देंगे। भाइयों बहनों, सरकार इसलिए कर रही है क्योंकि पहले की सरकारें लूटती थी, पैसा भर भर कर अपने घरों में भरती थी। अब सरकार उसी पैसे का उपयोग करके विकास के कार्यों के लिए भी कर रही है, गरीब के मकान के लिए भी कर रही है, गरीब के शौचालय के लिए भी कर रही है, गरीब को मिलने वाली सुविधा के लिए भी कर रही है, गरीब के फ्री उपचार के लिए भी कर रही है और हर जनपद में सुविधा प्रदान करने के लिए भी कर रही है। और मुझे आज आप सबको एक खुशखबरी और देनी है। हमारी सरकार ने तय कर दिया है, Maharajganj जनपद में भी हम लोग पीपीपी मोड पर एक मेडिकल कॉलेज की स्वीकृति दे चुके हैं। हम लोग पहले ही गोरखपुर में एम्स का उद्घाटन प्रधानमंत्री जी ने कर दिया है। देवरिया में मेडिकल कॉलेज प्रारंभ हो गया है। कुशीनगर में मेडिकल कॉलेज का निर्माण कार्य प्रारंभ हो गया है। सिद्धार्थनगर में मेडिकल कॉलेज बन गया है और अब Maharajganj में भी मेडिकल कॉलेज के निर्माण के कार्य को सरकार ने अपनी स्वीकृति दे दी है और उसके लिए यह कार्य अब तेजी के साथ आगे बढ़ेगा। आप सबको मैं इसके लिए बधाई देता हूं। आज 436 करोड़ रुपए, 437 करोड़ रुपए की इन परियोजनाओं का जो लोकार्पण और शिलान्यास हो रहा है, इसमें हॉस्पिटल के भी हैं, ऑक्सीजन प्लांट भी हैं, हाईवे भी हैं, सड़क भी हैं, विद्यालयों के निर्माण के भी हैं, जनप्रतिनिधियों के विकास से जुड़ी हुई तमाम योजनाएं हैं, जिन योजनाओं का लाभ हर एक गांव को, हर एक गरीब को, हर एक किसान को, हर एक नौजवान को बिना भेदभाव के प्राप्त होने वाले हैं और इन योजनाओं का लाभ निरंतर मिलता रहे, इस दृष्टि से आज जनविश्वास यात्रा आपका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए यहां पर आई।